लेटेस्ट News के लिए सब्सक्राइब करें और News अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। केंद्र सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी कोरोना विजेता जिले में छत्तीसगढ़ का राजनांदगांव भी शामिल है। केंद्र सरकार ने देश भर में ऐसे 25 जिलों के नामों की सूची जारी की है, जिसमें छत्तीसगढ़ से तीन जिले राजनांदगांव, दुर्ग और बिलासपुर शामिल हैं। कोरोना वायरस के संक्रमण कोविड-19 का एक मरीज मिलने के बाद इन जिलों में अब तक दूसरा कोई भी पॉजिटिव केस नहीं आया है। इसके चलते ही ऐसे जिलों को कोरोना विजेता जिलों में शामिल किया गया है। देश भर में कोरोना वायरस प्रभावित जिलों की संख्या भले ही बढ़कर तीन सौ चौवन हो गई हो, लेकिन इनमें से 25 जिले ऐसे भी हैं जो कोरोना को मात देने में सफल रहे हैं। 15 राज्यों में फैले इन जिलों में पिछले 14 दिनों से कोरोना का एक भी नया केस सामने नहीं आया है। इसके साथ ही जहां एक और कोरोना के नए मरीजों की बढ़ोतरी की रफ्तार थमी है, तो दूसरी ओर संक्रमित मरीज भी ठीक होकर घर पहुंच गए हैं। आपको बता दें कि राजनांदगांव में 25 मार्च को पहला कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान हुई थी। एक युवक विदेश से संक्रमित होकर लौटा था, जिसे राजनांदगांव के मेडिकल अस्पताल से भर्ती कराया गया था। सप्ताह भर में ही कोरोना को मात देकर युवक को ठीक कर दिया गया था। ये कोरोना संक्रमण का प्रदेश में दूसरा केस था। इसकी पुष्टि होने के बाद ही शासन प्रशासन के साथ लोग भी सतर्क हो गए। जहां मरीज मिला उसे पूरे क्षेत्र को सैनिटाइज किया गया। उसके संपर्क में आए सभी लोगों को होम आइसोलेशन व क्वारंटाइन में रखा गया। राजनांदगांव में तो कलेक्टर ने बाहर से लौटे लोगों की जानकारी छिपाने वाले के खिलाफ सीधे हत्या और हत्या का प्रयास का केस दर्ज करने का आदेश जारी कर दिया। माना जा रहा है कि इन्हीं प्रयासों के कारण वहां संक्रमण और मरीजों की संख्या नहीं बढ़ी।
For more news updates, do subscribe, like, share and comment. Clipper28.